करेंगे करेंगे टॉप 35 कोश्चिन जियोग्राफी जो भूत ही इपॉर्टेट है तो स्टार्ट करते हैं परस्ट कोश्चन है हमारा सौर प्रनाली की खोच किस ने की थी तो स्टार्ट करते है तो स्टार्ट प्रनाली की खोच किस ने की थी औप्षन हमारे गलेलियो ने जेयल बेड़ने कोपर निकस ने या कैप्टर ने तो हमारा राइट हासर रेगा औप्ष्टन नेमन में सहे कौन सा पार्थिप गिरह नहीं है तो इन में से हमारा पार्थिप्रह कौन से नहीं है तो आप्षिन है हमारे बुद्ध, सुक्र, मंगर और सनी जो हमारे पार्थिप्रह नहीं है वह हमारा आप्षिन सनी पार्थिप्रह हमारे क्या होते हैं इसके बारे में जान लेते हैं पार्थिग्रह या आंत्रिग्रह पार्थिग्रह कोई आंत्रिग्रह कहा जाता है यह हमारे बुद्ध, सुकर, पृत्वी और मंगल हमारे पार्थिग्रह हैं ने चिटानिय ग्रह भी कहा जाता है क्योंकि यह पृत्वी के समान होते हैं तो आंत्री ग्रह होगे मारे बूद, सुकर, प्रिच्वी और मंगल और बागी रहते हैं उन्हें बलते हम बाहे ग्रह नेशकों शिंगर बढ़ते हैं किसी ग्रह की चारों और पर ग्रमा करने वाले छूटी आकासिय पिंड को क्या खहते हैं तो option है हमारे पास, option है हमारे ग्रह, उप्रह, शुद्ध ग्रह या सौकतार तो तुमारे ग्रह के चारों और पर ग्रमा करते हैं क्या बोलते हैं? बोलते हैं उप्रह इसका right answer का option B ग्रख की गति का नियम किस ने प्रतिपातित किया तो आप्शन है हमारे न्यूटन, कैप्डर, कॉपर्णिकर्स या गैलोलियो तो इसको ने आप्शन प्रतिपातित किया सौहरमंडल में कुल कितने करह हैं, तो इतो सभी कुवता होगा हमारे आप्शन हमारे आठ नौग, तो इसका राटार हो जैगा हमारा आठ है हमारे जो हमारे सौहरमंडल में ग्रहों किसेगए, नेक्स्ट वोश्चिन, सुर्य से बढ़ती दूरी के इसार ग्रहों का धिमर में से कौन सा ग्रम सही है तुस्सुरे से बढ़ती होई दोरी के लुसार हुआ हमारे ग्रहों की स्थाथिक होड़ान का है हमारी आप्ष्ण है हमारे वुध्र प्रटफी मंगल शुकर वद्ध 3410 अब ब५ह गवन कि सुकर करे रिजान nuestras प्रेंख हैऊँ, त सबसे पहले हमारा बुद्ध आता है, उसके बाद हमारा सुक्र आता है, उसके बाद पृत्वी और उसके बाद बंगल आता है, तो यह हमारा राइट आंसरों का हमारा option A, तो हमारा बुद्ध, सुक्र और बंगल, पिक्चर में देख लेते हैं, हमारा पहले, यह हमारा सूर्य है, सबसे पहले हमारा बुद्ध आता है, उसके बाद सुक्र, उसके बाद पृत्वी, उसके बाद मंगल, उसके बाद भ्रेश्पती, और उसके बाद सनी, उसके बाद वरुन और वरुन आते हैं, और सबसे नजदीख हमारा बुद्ध है, और सबसे दूरी का हमारा वरुन, नेक सब्सक्रम सब्सक्राइब और इसा प्रिथवी से दुरी की तुर से वहाँ है कौनझ से ग्रह प्रिश्पति मंगल सुक्र प्रिश्पति सबसे पहले सबसे नजदीक हमारे सुक्र है उसके बाद मंगल है उसके बाद बुद्ध है और उसके बाद प्रिश्पति है प्रिश्पति से सबसे नजदीक हमारा सुक्र है उसके बाद मंगल है बुद्ध है और प्रिश्पति है त option B इसका right answer होगा तो यह हमारा option B शुक्रमंगल पुद्ध और प्रिश्पति का right answer next question आकार के नुसार सौर मंदर के क्रहों का अवरोही क्रम है तो हमारा अवरोही क्रम की इसाव से हैंके सबसे बढ़ा सबसे चोटा सबसे बढ़ा उससे चोटा तो इससाव से हमारा इसका right answer रोजाएगा option C फिर इस पत्ति हमारा सबसे बढ़ा है उसके बाद सनी है उसके बाद वरून है और फिर हमारा पृत्वी, बुद्ध, मंगल और सुकर यहमारा right answer option C ब्रहिस्पति, सनी, वरून, अरून, पृत्वी, सुकर, मंगल और बुद्धिस के right answer नेमन में से कौन सौरमंडल का भाग नहीं है तो option है हमारे शुद्ध ग्रह, तुमकेतु, ग्रह और निहारी का तो इसका right answer रोजेगा हमारा निहारी का हमारा सौरमंडल का भाग नहीं है और एतिनों हमारे सुद्रगादुंके त्वार ग्रह हमारे सौरमंडल का भाग है मैं शुर्ट श्रीव परते हैं सूर्य की चारव और चकल गातिक रहूं का वेक ऑप्षन हमारे नियत रहता है अधिक्तम होता है जब सूर्य के समिप होता है अधिक्तम होता है जब सूर्य से दूर होता है कुछ नहीं खा जा सकता तो इसका रहाशन होगा अबरा ओप्षन पी अधिक्तम होता है जब सूर्य के समिप होता है तो इसका रहाशन अंसर बहारा हो जाएगा option B next question को बढ़ते हैं अंत्रिक्स में कुल कितने तारा मंडल है तो option है हमारे 87, 88, 89 या 90 तो इसका right answer हो जाएगा हमारा option B 88 तारा मंडल है नेस्ट कोश्चन बहुत ही मोड़ी कुश्चन है निकस ओलांपिया कोलूम्बस बरबत किस क्रह पर स्थित है option है हमारे बुद्ध पे शुक्र पे प्रत्थवी पे मंगल पे तो इसका right answer जाएगा हमारा option D मंगल पे हमारा निकस ओलांपिया है मंगल पर स्वार मंडल का सबसे बड़ा ज्वाला मुख्य उलिपस मेसी जो सबसे बड़ा ज्वाला मुख्य हमारे सौर मंडल का वो हमारा मंगल पे 78,000 फीट इसकी उन्चाई है फीट में हमारी 78,000 और 24 किलोमेटर हमारी हाइट है इसकी निकस ओलांपिया जो हमारा सौर मंडल का सबसे उन्चा पर्वत है और प्रित्वी का हमारा मौंट अवरेष्ट जो हमारा निपाल में स्तित है नेश कोशन क्यों बड़ते हैं और प्र पार्थिव ग्रहों की संख्या कितनी है पार्थिव ग्रहों की संख्या कितनी है प्रित्वी के समान जो ग्रहों होते हैं हमने पहले भी किया है तो हमारे चार है कॉर्वाद से है हमारे बुद्ध शुकर प्रित्वी और मंगल हमारे पार्थिव ग्रहों नेश को बड़ते ह झालतां कि अभी हमने किया था काट्वाज़ने हमारे बूद्ज ़ कर अप्रिमंग्र रफेंगल हमारे पार्थव बेद्य हैँ सुर्य के चारों और खुमने वाले कबुलिये पुंड क्या खेलते हैं सुरे के चारों और कोंडे वाले का गोलिया पिंड हमारे क्या खिलाते हैं, उप्षिन हमारे ग्रह, उप्षिन हमारे उप्षिन हमारे ग्रह, उप्षिन हमारे ग्रह, जो सुरे के चारों हमारे ग्रह होते हैं, ग्रहों के चारों हमारे उप्षिन हमारे उप्षिन हमारे उप् कितनी है तो इसका प्रेस्पति सद्रिष्ट ग्राव हमारे चार है कि दीख लेते हैं में हम्लिक रास्थिए प्रहलिए चार होके और उप्रेशाबतों संद्रिश्ट्रण नैंसे हैं प्र wobत्य०्स्ति उप्रिश्पति ऑर लिम्हें आरोंच को झाता यथा कि नास्त कूंषण करहएं कि प्रेश्वती सद्रिष ग्रहों में समझे नहीं है तो अप्शोन हमारे सनी अरुन वरुन मंगर extend और उप्षिन दी हमारा सद्रिश ग्रह में समले नहीं है प्रेस्वती नेस्ट कोश्चन निमिल लिखित में से किन दो ग्रहों को शुड़कर से सबी ग्रहसुरे के चारों और बामा ब्रत घुमते हैं कि पामा ब्रत बादा एंटी क्लॉक्वाइस कौन कौन से कुमते हैं हमारे दो ग्रहों को छोड़कर सभी हमारे एंटी क्लॉक्वाइस कुमते हैं तो हमारे कौन से ग्रह है जो हमारे पूरव से पश्चिम के और घुमते हैं यह हमारे पूरव से पश्चिम के और घुमते हैं हमारे ऑप्शिन दी इसका राइट हंसरों का ऑप्शिन डी हमारे पूरुव से पश्चिन से पूरुव के और गपते हैं नेच वर्श्चिन सौर मंडल का जंदाता किसी कहा जाता है सौर मंडल का जंदाता किसी कहा जाता है तो सौर मंडल का जंदाता कहा जाता है हमारा option A सूरे इस question को बरते हैं ब्रह्मभाण में विस्पोटी तारा कहलाती है ब्रह्मभाण में विस्पोटी तारा किसी कहाते है आप्शन हमारा धुमकेतू, उलका, लुधक और अभिनवतारा आप्शन हमारा टी स्क्राइस का अभिनवतारा हमारा विस्पोड़तारा कहलाता है नेश कोशन विगानिक जिन्होंने सरप्रतम खोज की की पृत्वी सूरे के चारों और खुमती है ये थे कौन थे आप्शन हमारे न्यूटर्न, डाल्टर्न, कॉपर निकस, हिस्टाइन, तुसका राइट हां से आप्शन सी, कॉपर निकस नहीं कहा था, सूरे के चारों और हमारे प्रिस्पी होती है